हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते and welcome back to Gharonda family vlogs. उम्मीद करती हूँ आप सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ मंडे टू सैटरडे के लिए six easy and quick lunch box tiffin सब्जी रेसिपीज शेयर कर रही हूँ। तो चलिए फटाफट व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मंडे से स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले जो सब्जी की रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ वो है भिंडी और प्याज की सब्जी। इसको आप भिंडी और प्याज की भुजिया भी बोल सकते हैं। तो कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया ना, इसमें फिर मैंने डाला पाँच फोरन मसाला। पाँच फोरन मसाला जब अच्छे से तड़क जाएगा, फिर मैंने इसमें छोटे छोटे टुकड़ों में कटी हुई भिंडी ऐड कर ली। भिंडी को ना मैंने वॉश करके कट किया था, इससे ना भिंडी लसलसी नहीं बनती है, अच्छी सी खिली खिली बनती है। तो भिंडी डालने के बाद एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया, फिर थोड़ा सा हल्दी का पाउडर ऐड किया है, लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है और एक ग्रीन चिली को मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके ऐड करूँगी। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं या आप चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर या फिर हरी मिर्च, दोनों में से कोई एक चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस सब्ज़ी को ना हमें एकदम लो फ्लेम पर ढक ढक कर पकाना है। थोड़ी देर के लिए ढक्कन लगाया, फिर हटाकर थोड़ी देर के लिए मिक्स किया, चलाया, उसके बाद फिर थोड़ी देर के लिए ढक्कन लगा के पकने दिया। भिंडी जब थोड़ी सी कुक हो जाएगी ना, उसके बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ पतले पतले लंबे लंबे रफली चॉप प्याज। और प्याज डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक प्याज भी थोड़ा सा भिंडी के साथ भुन जाए। और देखिए मैं इस तरह से ढक ढक के पका रही हूँ एकदम कम आंच पर। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ यहाँ पे अमचूर का पाउडर और जीरा पाउडर, एक एक चम्मच ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को और ये दोनों मसाले एकदम मस्ट हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से भुन भुन कर पका लेंगे। इसके बाद ना मैंने सॉल्ट भी ऐड किया था, लेकिन सॉल्ट डालने वाली जो क्लिप है मुझसे मिस हो गई, तो ऐसा मत सोचना कि मैंने सॉल्ट नहीं ऐड किया। सॉल्ट एकदम लास्ट में ऐड करना है जब ऑलमोस्ट भुजिया रेडी होने वाली है ना, उससे जस्ट पहले। अगर आप पहले डाल देंगे तो भुजिया गली हुई बनेगी, अच्छी सी भुनी हुई नहीं बनेगी। तो चलिए मूव करते हैं ट्यूसडे की सब्जी रेसिपी पर, जिसमें मैं बना रही हूँ लौकी और चने की दाल की सब्जी। तो कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है, तेल गर्म होने पे जीरा डाला, जीरा जब तड़क गया तो बारीक कटी हरी मिर्ची ऐड किया है। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे चने की दाल। तो चने की दाल को ना आधा घंटा पहले मैंने थोड़े से पानी में सोख होने के लिए रख दिया था और हाथों से ही निकाल के ड्रेन करके मैंने चने की दाल को कढ़ाई में ऐड कर लिया है। और इसको ना थोड़ी देर के लिए हमें भुनना है। थोड़ा सा चने की दाल जब रोस्ट हो जाएगी, हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा, उसके बाद इसमें आ, हम लोग ऐड करेंगे बारीक कटी हुई लौकी। इस सब्जी को बनाने के लिए ना आप ध्यान रखिएगा कि जो लौकी आप यूज़ करें वो थोड़ी सी ना मॉइस्ट लौकी होनी चाहिए। छोटे साइज़ की लौकी यूज़ करें जिसमें बीज ना हो। अगर आप बहुत बड़े साइज़ की लौकी यूज़ करेंगे, बहुत ज़्यादा बीज वाली ड्राई लौकी, तो उससे उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे लौकी ऐड कर दिया है। उसके बाद मैंने हल्दी ऐड किया है, नमक ऐड किया है और लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और नमक मैंने इमीडिएट इसीलिए ऐड किया ताकि नमक जो है वो लौकी को हेल्प करेगा जल्दी कुक होने में। और इस सब्ज़ी में एक्स्ट्रा कुछ भी अलग से पानी नहीं डालना है, लौकी जो खुद से पानी रिलीज़ करेगी उसी में कुक होगी। और इस तरह से हमें ढक ढक कर पकाना है। और लास्ट में ना आप देख लो कुछ इस तरह का आपको एंड एंड में टेक्सचर देखने के लिए मिलेगा। और आपको इस सब्ज़ी को तब तक पकाना है जब तक पानी एकदम अच्छी तरह से सब्ज़ी में से उड़ ना जाए। बिल्कुल भी लौकी जो पानी रिलीज़ करेगी ना वो पानी नहीं होना चाहिए। इस तरह से ड्राई ड्राई ये सब्ज़ी बनेगी। और एकदम लास्ट में ना मैंने थोड़ा सा यहाँ पर ब्लैक पेपर डाला है पाउडर, एकदम थोड़ा सा ज़रा सा डालकर थोड़ी देर के लिए आ, मिक्स करके कुक कर लेंगे और जस्ट गैस को ऑफ कर देंगे। सब्जी जो है वो बनकर रेडी हो गई है। और ये वाली सब्जी ना घी लगी जो रोटियाँ होती हैं ना उसके साथ एकदम मस्त लगती है, एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो चलो अब मूव करते हैं वेडनेसडे की सब्जी रेसिपी पर। और इसमें मैं बना रही हूँ बीन्स और आलू की सब्जी। तो उसके लिए मैंने पैन में सरसों का तेल लिया है फिर से और जीरा और मेथी दाना डाला है। दोनों मसाले जब तड़क गए तो रफली कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और छोटे-छोटे टुकड़ों में कटा हुआ लहसुन मैंने ऐड किया है। आप चाहें तो लहसुन जो है वो क्रश करके भी डाल सकते हैं, पेस्ट बनाकर नहीं डालना। सारी चीज़ों को हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे और उसके बाद ना जब सारी चीज़ें थोड़ी भुन जाएंगी, प्याज का रंग हल्का चेंज हो जाएगा, हल्का सा ब्राउन ब्राउन सा दिखने लगेगा, फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ यहाँ पे छोटे टुकड़ों में कटे हुए आलू। इस तरह से क्यूब्स में मैंने कट किया है। आलू मैंने पहले छील कर धो कर फिर कट किया है। सारी सब्जियाँ मैं हमेशा धोकर ही कट करती हूँ। कट करने के बाद बहुत रेयर ही होता है कि मैं धोती हूँ, हमेशा धोकर ही काटती हूँ। तो आलू भी थोड़ा सा जब भुन गया उसके बाद यहाँ पर बीन्स भी मैंने धोकर छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था, बीन्स भी ऐड कर दिया। अब इन दोनों चीज़ों को ना अच्छे से भुनना है जब तक थोड़ा सा सॉफ्ट ना हो जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे हल्दी ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, और इन दोनों मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एकदम कम आंच पर आपको फ्राई करते हुए आलू और बीन्स को पकाना है। थोड़ी देर के लिए ढक देना, फिर ढक्कन हटाकर थोड़ी देर के लिए आप चला लेना, फ्राई कर लेना। तो देखो यहाँ पर आलू और बीन्स जो है ना वो अच्छे से फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक बहुत ही अच्छा मसाला जो इसी स्टेज पे आपको ऐड करना है, जो कि है अमचूर का पाउडर। और अमचूर के पाउडर से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस सब्जी में।
तो यहाँ पर मसाला जो है वो मैंने अच्छे से भून लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करूँगी थोड़ा सा ना पानी। पानी इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि इसके बाद मैं एक मसाला ऐड करने वाली हूँ, तो उसके लिए ना थोड़ा सा मुझे सब्जी के अंदर ना लटपटापन चाहिए। तो पानी मैंने ऐड कर दिया है और जो मसाला मैं यूज़ कर रही हूँ वो है आधा चम्मच मैंने यहाँ पे ऐड किया है किचन किंग पाउडर मसाला और सॉल्ट भी मैंने ऐड कर दिया है साथ ही साथ। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी आपको नहीं बनानी है, ये इस तरह से ना ड्राई ड्राई सब्ज़ी ही बनेगी, हल्का सा लटपटापन रहेगा सब्ज़ी के अंदर, इसीलिए पानी ऐड किया था। और अच्छे से भुन भुन कर कम आंच पर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। देखो मैं आलू यहाँ पे आपको कट करके दिखा रही हूँ। तो आलू और बीन्स दोनों ही ना अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और सब्ज़ी जो है हमारी पूरी तरह से बन के रेडी है। ये वाली सब्ज़ी आप रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी बनाकर खाइए, बहुत ही यम लगती है। तो चलिए अब मूव करते हैं थर्सडे की सब्ज़ी रेसिपी पर, जिसमें मैं बना रही हूँ तुरई और काले चने की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये और बिहार झारखंड में तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, जिसके लिए मैंने सरसों का तेल लिया है। फिर से कढ़ाई में तेल गर्म होने पे जीरा डाला। जीरा जब तड़क गया ना तो एक बारीक कटा हुआ मैंने प्याज डाला है। प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है, आ, हल्का गुलाबी होने तक या फिर हल्का मैं बोलूँ ब्राउन होने तक। उसके बाद ना एक मिर्ची मैंने एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके ऐड कर दिया है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी, ध्यान से जिस तरह से मैं जो चीज़ बता रही हूँ ना उसी तरह से आप डालना, उसी तरह से सारी चीज़ें स्टेप्स बाय स्टेप्स जाएंगी सब्जी के अंदर। काला चना मैंने ऐड किया है। काले चने को एकदम कम फ्लेम पर हम भुनेंगे थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक। तो ढक ढक कर देखो मैं इस तरह से पका रही हूँ। काला चना जब सॉफ्ट हो जाएगा ना उसके बाद मैं ऐड की हूँ यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें ऐड करूँगी वेरी इंपॉर्टेंट तुरई। तो तुरई को ना हमारे तरफ बिहार झारखंड में नेनुआ भी बोलते हैं। तो इसको ना इस तरह से गोल गोल मैंने मीडियम साइज़ में कट किया है। आप चाहें तो थोड़ा छोटा भी काट सकते हैं, थोड़ा सा बड़ा भी काट सकते हैं। ये एनीवे गल के रिड्यूस होकर एकदम हाफ होने वाली है, जितनी क्वांटिटी है ना उससे एकदम हाफ। सॉल्ट भी मैंने साथ में ऐड कर दिया था। लौकी की तरह तुरई भी काफ़ी पानी रिलीज़ करेगा और अपनी पानी में ही कुक होगा। जीरा का पाउडर भी मैंने ऐड किया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया और ढक कर इसको पकने के लिए देंगे। तो देखो यहाँ पे ना पानी अच्छे से रिलीज़ हो गया है सब्जी के अंदर और इस सब्जी को भी आपको तब तक कुक करना है जब तक सब्जी में से पानी जो है वो अच्छे से उड़ ना जाए, अच्छे से पूरा पानी हट जाना चाहिए सब्जी में से। एकदम ड्राई ड्राई सब्जी बनेगी।
मॉइस्ट होगी सब्ज़ी, लेकिन पानी नहीं होना चाहिए उसके अंदर। तो इस तरह से कुछ सब्ज़ी का लास्ट लास्ट में आपको टेक्सचर देखने के लिए मिलेगा। और सब्ज़ी एकदम झटपट बन के रेडी है, बहुत अच्छी लगती है ये वाली तुरई की सब्ज़ी। जिनको तुरई नहीं पसंद है ना, एक बार इस तरह से बना के ट्राई कीजिएगा, आपको पसंद आएगी। तो चलो अब मूव करते हैं फ्राइडे की सब्ज़ी रेसिपी पर, जिसमें मैं बना रही हूँ बैगन और टमाटर की भुजिया। बैगन और टमाटर की सब्ज़ी भी आप बोल सकते हैं। तो अगेन मैंने सरसों का तेल लिया है, सारी सब्जियाँ मैं सरसों के तेल में ही ज़्यादातर बनाती हूँ, इसलिए तेल गर्म हो गया तो जीरा डाला था, जीरा तड़कने पे बारीक कटा प्याज मैंने डाला है। प्याज को ना हल्का ब्राउन होने तक मैं यहाँ पर भुनूँगी। उसके बाद ना इसमें एकदम बारीक बारीक काट कर ग्रीन चिल्ली ऐड कर रही हूँ और इसको भी अच्छे से भून लेंगे। और ये वाली सब्ज़ी ना अगर आपको बैगन नहीं पसंद है तो मैं आपको बोलूँगी आप एक बार ट्राई करना, आपको बैगन पसंद आने लगेगा। और जिनको पसंद है उनको तो एक बार ज़रूर इसको ट्राई करके देखना चाहिए, बहुत यम बनता है। और एकदम फाइनली चॉप जब सारी चीज़ें भुन गई ना, उसके बाद मैंने यहाँ पर बैगन ऐड किया है। इस सब्ज़ी में ध्यान रखिएगा, एकदम फाइनली चॉप बैगन ही आपको ऐड करना है, एकदम बारीक बारीक कटा हुआ। आप देख रहे हो सारा जो बैगन का टेक्सचर है वो एक जैसा लग रहा था। थोड़ी देर के लिए ढक ढक कर आपको पकाना है। बैगन इस तरह से ना रिड्यूस हो जाएगा अपने साइज़ में और जितना हमने बैगन डाला था ना, उतना ही क्वांटिटी सेम इसमें टमाटर जाएगा। तो टमाटर भी मैंने एकदम सेम क्वांटिटी में छोटे छोटे टुकड़ों में फाइनली चॉप कर लिया था, टमाटर ऐड कर दिया, हल्दी का पाउडर ऐड किया है, लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है और सॉल्ट ऐड कर दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और ढक ढक कर कम फ्लेम पर पकने के लिए देंगे, भुन भुन कर पकाते हुए रहेंगे। लास्ट में ना थोड़ा सा मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ गरम मसाला पाउडर, एकदम थोड़ा सा मैंने ऐड किया है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारी जो सब्ज़ी है वो बन के रेडी है। और इस सब्ज़ी में ना एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि है फ्रेश कोरिएंडर लीव्स। तो एकदम फ्रेश अगर आपके पास धनिया है ना तो वो कट करके ज़रूर डालना, इस सब्ज़ी का जो टेस्ट है ना वो एकदम बढ़ जाता है। इस सब्ज़ी में ना अलग से आपको पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसी तरह से भुन भुन के इस सब्ज़ी को बनानी है। और इस सब्ज़ी में ना आप चाहें तो ग्रीन पीस भी ऐड कर सकते हैं। जब हमने बैगन ऐड किया था ना उसी टाइम पे आप थोड़ा सा ग्रीन पीस भी ऐड कर लो तो थोड़ा सा देखने में भी कलरफुल लगता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो देखिए यहाँ पर सब्ज़ी जो है वो एकदम बन के रेडी है। और ये वाली जो सब्ज़ी है ना वो एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत अच्छी बनती है और पराठों के साथ ना बहुत बहुत अच्छी लगती है। तो चलो अब मूव करते हैं एकदम लास्ट सैटरडे के दिन की सब्जी रेसिपी पर, जिसमें मैं बना रही हूँ आलू और परवल की सब्ज़ी। तो पैन में मैंने सरसों का तेल लिया है। तेल जब गर्म हो गया तो आलू मैंने इस तरह से छीलकर धोकर पतला पतला लंबा लंबा कट किया है मीडियम साइज़ में। सेम विथ परवल ऑल्सो, पतला पतला लंबा लंबा धोकर कट कर लिया है मीडियम साइज़ में। और परवल के जो बीज होते हैं ना अंदर के, वो मैंने निकाल दिया था। मेरे घर में कोई पसंद नहीं करता जो परवल के बीज होते हैं ना उसको, इसलिए मैं हमेशा निकाल के ही बनाती हूँ। अगर आप लोग खाते हो तो आप बीज के साथ बना सकते हो। तो यहाँ पे ना आलू और परवल को हमें तब तक फ्राई करना है कम फ्लेम पर, जब तक दोनों चीज़ें सॉफ्ट ना हो जाएं। तो यहाँ पर मैं कट करके आपको दिखा रही हूँ, देखिए सॉफ्ट हो गया है। तो अलग से एक बोल में मैं आलू और परवल दोनों को निकाल लूँगी और सेम पैन में यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा सरसों का तेल लिया है। सरसों का तेल जब गर्म हो गया तो इसमें जीरा ऐड किया है। जीरा जब अच्छे से तड़क गया ना, फिर इसमें मैंने यहाँ पे बारीक कटा प्याज और बारीक कटी हरी मिर्ची ऐड किया है। एक चॉपर में ही मैंने प्याज और मिर्ची दोनों साथ में ले लिया था और इसको एकदम अच्छे से फाइनली चॉप कर लिया था। एकदम फाइनली चॉप आपको इस सब्ज़ी के लिए डालना है, ध्यान रखिएगा। तो एकदम कम फ्लेम पर मैंने प्याज को अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक यहाँ पर देखिए भून लिया है। जब प्याज अच्छे से भून जाएगा ना, उसके बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले जो हैं वो ऐड करेंगे। जैसे हल्दी का पाउडर मैंने ऐड किया है, सॉल्ट मैंने पहले ही डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया का पाउडर, थोड़ा सा जीरा का पाउडर मैंने ऐड किया है। थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं और थोड़ा सा ना लटपटा वाला टेक्सचर आ जाए कुछ इस तरह का। तो सारे मसालों को मैंने यहाँ पे अच्छे से देखिए भून लिया है ऑयल रिलीज़ होने तक। इसके बाद ना मैं इसमें ऐड करूँगी अच्छे सी फिटी हुई दही। तो दही को मैंने एकदम रूम टेम्परेचर पर लाकर उसके बाद अच्छे से फेंट कर रेडी करके रखा था, दही ऐड कर दिया है। अब इस मसाले को भी हमें अच्छे से पकाना है जब तक इस मसाले से भी अच्छे से ऑयल एकदम सेपरेट ना हो जाए, रिलीज़ ना हो जाए। उसके बाद जो आलू और परवल फ्राई करके रखा था ना एकदम स्टार्टिंग में, उसको हम ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एकदम लास्ट लास्ट में ना मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा, एकदम थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। मैं ना पंजाबी गरम मसाला यूज़ कर रही हूँ तो वो ऐड कर दिया है। और बस सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट रेडी है। थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे मसाला डालने के बाद। और ये सब्ज़ी इसी तरह से लटपटी बनती है। अगर आपको ग्रेवी वाली बनानी है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। ये वाली सब्ज़ी पूड़ी के साथ एकदम मस्त लगती है। एक बार मेरे कहने पे ट्राई ज़रूर करना, बनाकर ज़रूर देखना। फ्रेंड्स, ये सारी सब्जियां ना सीजनल वेजिटेबल्स है और एकदम कम तेल और बेसिक मसालों के साथ मैंने बनाई है। आपने देखा ही, एकदम झटपट बनकर तैयार हो जाती हैं। घर पर बनाकर खा सकते हैं, अपने ऑफिस के लंच बॉक्स, Tiffin Box में ले जा सकते हैं। व्लॉग आपको कहीं पर भी अच्छा लगा है तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.